हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स तक और मैं हूं धीरज। मेरे पीछे जो तस्वीर आप देख रहे हैं, आप सभी जानते हैं ये, ये है Pakistan क्रिकेट टीम के टीम डायरेक्टर। और ये ऐसे टीम डायरेक्टर है जो कभी आप सभी जानते हैं कि कभी Pakistan क्रिकेट टीम को ऑनलाइन कोचिंग भी देते हैं, कभी उनके साथ ये भी करते हैं। फिर आपको याद आएगा हमेशा ही अपने बयानों की वजह से विवादों में रहते हैं और ये खुद भी फंसते हैं, साथ ही साथ टीम को भी फंसाते हैं। आप सभी जानते हैं कि जब से Pakistan क्रिकेट टीम भारत में वर्ल्ड कप खेलने आई है, कभी उनके जर्नलिस्ट को दिक्कत होती है, कभी उनके फैंस परेशान होते हैं, कभी उनके यहाँ से कोई उठ के ये बोल देता है कि जो इंडियन क्रिकेट टीम है, जो उनके बॉलर्स हैं वो अच्छी गेंदबाजी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनको एक अलग गेंदबाज मिल रही है। ये सब तो आप सुनते हैं, ये बाहर की आवाज़ें हैं, लेकिन ये है इनसाइड नॉइस। वो आउटसाइड नॉइस को तो फिर भी इंसान इग्नोर कर सकता है, लेकिन इनसाइड नॉइस कैसे कर सकता है। अब बात करते हैं mickey arthur की। mickey arthur आपको याद होगा जब इंडिया वर्सेस Pakistan का मुकाबला अहमदाबाद में हुआ था, तब उन्होंने कहा था ऐसा लग रहा था ये कोई बीसीसीआई का इवेंट है। फिर जब मुकाबला हार जाते हैं आप बोलते हैं ये मुकाबला चल रहा था पर यहाँ dil dil pakistan सुनने को नहीं मिला। एक बार फिर इंडिया, इंडिया कह रहा हूं, Pakistan वर्सेस न्यूजीलैंड का जो मैच है, जो Pakistan के लिए मस्ट विन मैच है सेमीफाइनल को लेकर, उसके पहले mickey arthur ने एक, एक और अजीबो गरीब बयान दे दिया है। उनका ये कहना है कि जब उनसे पत्रकार ने सवाल पूछा कि आप इंडिया आए हैं, इंडिया में वर्ल्ड कप खेल रहे हैं, इंडिया में वर्ल्ड कप देख रहे हैं, तो कैसा लग रहा है आपको, क्योंकि आमतौर पर जब आईपीएल होता है तो ऐसे टीममेट लगातार ट्रेवल कर रही होती सारी चीज़ें, तो उनका मानना है कि हमें ऐसा लग रहा है कि हम कोविड काल में आ गए हैं जिस तरह हमारी टीम के साथ। और वो क्यों ऐसा कह रहे हैं, कोविड काल की बात कर रहे हैं, क्योंकि उनका मानना है कि सिक्योरिटी जो उनको टीम को मिली हुई है, आप सभी जानते हैं Pakistan भारत, भारत आई हुई है वर्ल्ड कप खेलने, और इंडिया Pakistan का जो मसले होते हैं उसमें ऑब्वियस सी बात है उनको सिक्योरिटी अच्छी मिलेगी। इवन आप सभी जानते हैं कि जब Pakistan में आ, क्रिकेट उनके अंदर देश में बहाल हुई है, तब जब इंग्लैंड क्रिकेट टीम गई या ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम गई या न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम गई तो उनको हाई सिक्योरिटी मिलती है ताकि आपको कोई तकलीफ ना आ पाए। ये भी यहाँ पे आए हैं और Pakistan को लेकर आप सभी जानते हैं सबसे पहले हैदराबाद में आए थे, तो उस पर mickey arthur कहते हैं कि सबसे बड़ी दिक्कत हमें ये हो रही है कि टीम आपस में बॉन्डिंग नहीं दिख पा रही है। जो ब्रेकफास्ट टीम को मिलता है वो ऐसा लगता है कि हमें अलग से कहीं दे दिया जाता है ब्रेकफास्ट, वो खिलाड़ी खाते हैं और उनको इतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं मिल पाती है। साथ ही उन्होंने बात करी सिक्योरिटी को लेकर, ऐसा है कि अगर कुछ आपका जो ट्रेनिंग वगैरह होती है, प्रैक्टिस वगैरह होती है, अगर वो रह जाती है तो आपको टीम होटल में ही रहना पड़ता है। हमें बहुत दिक्कत हो रही है, इतनी सिक्योरिटी हो रही है, उनका ये कहना है। साथ ही साथ उनका ये कहना है कि अगर हमें कहीं बाहर जाना है, आउट जाना है, जैसे उन्होंने बोला कि कुल जब से Pakistan क्रिकेट टीम इंडिया आई है सिर्फ तीन बार उनको बाहर जाने को रेस्टोरेंट वगैरह का मौका मिला है, वरना कहीं जाने को भी नहीं मिलता, इतनी सारी दिक्कतें। तो कुल मिला के अगर इस Pakistan क्रिकेट टीम की हम बात करें या mickey arthur साहब की बात करें तो क्रिकेट के अलावा इनको हर चीज़ में दिक्कत नजर आ रही है। और आज भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ऐसे ही कुछ बेतुके बयान दिए जो लोगों की समझ से ऊपर है। वैसे mickey arthur साहब ने क्रिकेट खेला हुआ है, डोमेस्टिक क्रिकेट खेला हुआ है साउथ अफ्रीकन क्रिकेट से, लेकिन जब भी ये बयान देते हैं हमेशा कुछ ना कुछ उटपटांग ही होते हैं।
और जब ये टीम डायरेक्टर भी बने, क्योंकि बार बार बाबर आजम की पसंद में भी आते हैं, लेकिन टीम के भले के लिए या आप कह सकते हैं टीम के अच्छे के लिए अगर कुछ बात करना हो तो हमेशा कोई ना कोई ऐसे बेतुके बयान निकाल लेते हैं या एक्सक्यूज ऐसे निकाल लेते हैं जो गुमराह करते हैं। खैर, अब देखते हैं कि जो मुकाबला होना है न्यूजीलैंड वर्सेस Pakistan का, आपसे कुछ देर में ही मुकाबला होगा। आप सभी जानते हैं बेंगलोर में बारिश के थोड़े बहुत हालचाल भी हैं और वहाँ बारिश की संभावनाएं भी नजर आ रही है, बट आमतौर पे बेंगलोर में यह भी देखा जाता है कि लंबी बारिश नहीं होती है, दो तीन घंटे की बारिश होती है फिर हट जाती है। मॉर्निंग का ये मुकाबला है, सुबह सुबह का मुकाबला है और Pakistan के लिए मस्ट विन गेम है। वहीं Pakistan के सामने यह है कि किसी प्रकार की प्लेइंग इलेवन में दिक्कत नहीं है, लेकिन न्यूजीलैंड की हम अगर बात करें तो न्यूजीलैंड के सामने तकलीफ है कि वो अपनी ग्यारह कैसे उतारते हैं। हाँ, ये है कि कुछ तस्वीरें देखने को मिली जहां केन विलियमसन प्रैक्टिस कर रहे हैं। अब देखना ही होगा कि वो कौन ग्यारह खिलाड़ी है, क्योंकि इस टीम में भी कहीं ना कहीं पांच खिलाड़ी जो इंजर्ड है और चल रहे हैं, साथ ही साथ मैट हेनरी बाहर हो चुके हैं, काइल जेमसन अंदर आ चुके हैं। तो अब देखना होगा कि न्यूजीलैंड अपनी कौन सी ग्यारह उतारती है बेंगलुरु में Pakistan के खिलाफ डे गेम में। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का जुड़ने के लिए।